शुरुआत करते हैं चेस्टनट ब्राउन कलर के साथ। यह है grand vitara का चेस्टनट ब्राउन कलर और ये कलर थोड़ा सा ना ऑफ है, ऑफ मतलब बहुत ज़्यादा लोग इसको पसंद नहीं करते हैं और ये इसकी जो शेड है ना वो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले भी नहीं है। हालांकि प्रीमियम गाड़ी डेफिनेटली लगती है, लेकिन इसका अगेन एक डार्क कलर का जो साइड इफेक्ट होता है, ब्लू ले लो आप, ये ले लो या फिर रेड ले लो, उसमें है ना आपको नॉर्मली जो कलर्स होते हैं उनके मुकाबले ज़्यादा डस्ट और पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं, जो कि इसकी मेंटेनेंस को बढ़ा देते हैं। तो आपको कपड़े वगैरह ज़्यादा लगातार मारता रहना पड़ेगा तब ये आपका साफ दिखेगा। एंड इसमें और ग्रे में कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं देखने को मिलता है। हालांकि जो इसका सिल्वर टच है वो डेफिनेटली आपको एक अच्छा लुक देता है और इसमें जो फील आती है वो थोड़ी सी ब्लैक और ब्राउन की आती है। दूसरा कलर हमारे पास व्हाइट, एज यूजुअल व्हाइट में एक क्लासीनेस तो डेफिनेटली आपको देखने को मिलती है, बट आजकल है ना हमारे इंडिया में तो बहुत ज़्यादा व्हाइट गाड़ियाँ हो गई हैं और व्हाइट में आपको सिल्वर फिनिश थोड़ा सा ज़्यादा उभर के नहीं आती है। हाँ, ब्लैक एलिमेंट्स आपको इसमें बहुत अच्छे से देखने को मिलेंगे। तो व्हाइट एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन कभी से बहुत अच्छा रहा है और डेफिनेटली बहुत अच्छा मिलने वाला है। तो वाइट में आपको एक चीज़ ज़्यादा बेटर दिखती है, इसकी जो टेल लाइट है ना वो अलग से आपको निखर के आती है, मतलब थोड़ा सा आउट दिखती है स्पेशली, तो वो एक इसकी बैक अपीयरेंस को बहुत ज़्यादा अच्छा बना देता है। हाँ, फ्रंट से मैं ये नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बट वाइट में जो इसकी बैक अपीयरेंस है वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको इनहेंस्ड मिलती है। इनहेंस्ड मतलब आपको थोड़ा सा अच्छा आपको देखने को मिलता है, तो आप वाइट के लिए जा सकते हो, बट ये एज यूजुअल है। और वाइट कलर का सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि वो गंदी कम दिखती है, उसमें स्क्रैचेस कम होते हैं और मेंटेनेंस सबसे कम होती है वाइट कलर की। और इसके अलावा वाइट कलर आपको ईजिली, अगर आपको डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो वाइट कलर सबसे ज़्यादा ईजिली अवेलेबल होता है और सबसे सस्ता ही पड़ता है। एंड फाइनली हमारे पास आ गया आज का प्रीमियस्ट कलर, ये है सिल्वर। सिल्वर के अंदर इस गाड़ी की जो फील है वो अलग ही लेवल की आती है, मतलब सिल्वर कलर में गाड़ी बहुत ही बड़ी लगती है, शानदार लगती है। हालांकि इसमें एक दिक्कत है, जो आप क्रोम फिनिश कराते हो या फिर क्रोम गार्निशिंग कराते हो वो उभर के नहीं आता है, वो दिखता नहीं है काइंड ऑफ। तो मैं सोचता हूँ कि वो आप ना भी कराओगे एक्स्ट्रा तो कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि सिल्वर ऑलरेडी कलर होता ही है। इसमें थोड़े सारे ब्लैक एलिमेंट्स आप ऐड करा सकते हो इसको ज़्यादा बेटर बनाने के लिए। बट इस सिल्वर कलर की खास बात यह है, एक तो मेंटेनेंस कम है, दूसरा गाड़ी की ओवरऑल लुकिंग बहुत ज़्यादा इनहेंस कर देता है। अगर आपने देखा होगा थोड़ी सी जो महंगी गाड़ियाँ आती हैं मर्सिडीज़ वगैरह, ये ज़्यादातर सिल्वर कलर में ही प्रेफर की जाती हैं, तो वो एक सिल्वर कलर की एडवांटेज हमेशा से रही है। दूसरा, इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट कम है, इसकी स्क्रैचेस कम दिखती हैं आपको, लेकिन ये भी आपकी पर्सनल प्रेफरेंस हो सकती है। तो फाइनली बात करते हैं कि आपके लिए गाड़ी में से तीनों में से कौन सा कलर ज़्यादा अच्छा है। लेकिन उससे पहले एक बात बता दूं, आप बोलोगे कि इसके और भी कलर्स थे, तो वो जब हम शोरूम पे गए थे तो अभी तीन ही कलर्स अवेलेबल थे, तो इसलिए हम तीन ही कलर्स का वो कंपैरिजन कर पाए। और तीनों कलर्स में से सबसे ज़्यादा जिसमें दमदार गाड़ी लगती है वो है सिल्वर। तो सिल्वर कलर आपको एक बार ज़रूर जाके ट्राई करना चाहिए। हाँ, लेकिन वाइट में भी आप प्रेफर कर सकते हो अगर आपका मूड है कि आपको ऐसी गाड़ी चाहिए जिसमें मेंटेनेंस कम हो, जो जनरल कलर हो, ईजिली अवेलेबल हो, ज़्यादा खर्चा ना हो इसमें डेंटिंग पेंटिंग का, तो आप वाइट प्रेफर कर सकते हो। एंड मैं कहूँगा नहीं कि आप ब्राउन के लिए जाओ।
बाकी कमेंट सेक्शन में मेंशन करके बताना कि आपको इन तीनों में से कौन सा कलर ज़्यादा बेटर लगा है। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर कर देना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली अमेजिंग वीडियो में।